इस साल के मेडिसिन के नोबेल प्राइज़ की घोषणा अभी अभी हुई है और कहा जा रहा है कि जिस रिसर्च पे ये प्राइज़ दिया जा रहा है वो बहुत ही लैंडमार्क रिसर्च है। तो आइए हम भी समझने की कोशिश करें कि आखिर वो रिसर्च क्या है। ये पुरस्कार दिया गया है तीन वैज्ञानिकों को, जिसमें से दो अमेरिका के हैं, एक हार्वर्ड से हैं और एक जॉन हॉपकिन इंस्टीट्यूट से हैं और एक यूके के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से हैं। और ये जो प्राइज़ दिया जा रहा है ये इस बात के लिए है कि जो हमारी सेल्स हैं वो Oxygen की अवेलेबिलिटी को कैसे सेंस करती हैं और उसके हिसाब से कैसे अडाप्ट करती हैं। देखिए, हम सब जानते हैं कि Oxygen ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। हम कुछ मिनट के लिए भी सांस नहीं रोक सकते हैं। हर मिनट, हर सेकंड हमारी सारी सेल्स को Oxygen चाहिए, वो भी एक अप्रोप्रिएट क्वांटिटी में। तो इसकी कुछ मैक्रो मैकेनिज़म्स होती हैं, कुछ माइक्रो मैकेनिज़म्स होती हैं। तो मैक्रो मैकेनिज़्म ये है कि जैसे कि हम दौड़ लगाते हैं या सीढ़ियों पे चढ़ते हैं तो हमारी सांस फूलने लगती है। सांस इसलिए फूलती है कि उस समय हमें ज़्यादा Oxygen चाहिए, इसलिए हमारे फेफड़े ज़्यादा काम करने लगते हैं और हम ज़्यादा Oxygen अंदर ले जाते हैं। दिल भी तेज़ धड़कने लगता है ताकि खून तेज़ जाए और Oxygen सब जगह तेज़ी से पहुंच जाए। लेकिन इसकी कुछ माइक्रो मैकेनिज़म्स भी होती हैं कि सेल्स के अंदर क्या हो रहा है, और ख़ास तौर से अगर लोकली कहीं पे Oxygen की रिक्वायरमेंट बढ़ रही है या घट रही है तो उसको बॉडी कैसे रेगुलेट करती है, ये रिसर्च उसको डील करती है। इस रिसर्च में Gene Switching का काफ़ी एप्लीकेशन है और जो इस रिसर्च का पूरा सेंट्रल आइडिया है वो एक फैक्टर है जिसको कहते हैं HIF। H का मतलब है hypoxia, I is for inducible और F is the factor. Hypoxia inducible factor HIF. HIF एक जीन भी होती है और एक प्रोटीन भी होती है, तो हिफ जीन हिफ प्रोटीन बनाती है। हाइपोक्सिया का मतलब होता है Oxygen की कमी। तो जैसे ही शरीर में कहीं भी लोकली अगर Oxygen की कुछ कमी होती है तो फिर ये हिफ फैक्टर निकलने लगता है, और जैसे ये हिफ फैक्टर निकलता है तो फिर ये बहुत सारी करीब 300 जीन्स के आसपास को एक्टिवेट कर देता है और फिर वो एक नई प्रोसेस शुरू कर देते हैं। और अगर Oxygen का लेवल बढ़ता है तो फिर ये हिफ फैक्टर डिसअपियर हो जाता है। तो जब ये हिफ फैक्टर इन्वायरमेंट में होता है, उस लोकल एरिया में होता है, तो ये तीन काम करता है। पहला काम ये करता है कि ये हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस बढ़ा देता है। दूसरा काम ये करता है कि आरबीसी का बनना भी बढ़ा देता है, और तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट काम ये करता है कि नई ब्लड वेसल्स बनाने लगता है।
तो ये जो रिसर्च है, कहा जा रहा है कि इसके बड़े एप्लीकेशंस होंगे और तीन एरियाज़ में एप्लीकेशंस सामने नज़र आ रहे हैं। पहला एप्लीकेशन है आ, आपका जो खून की कमी होती है अनेमिया में, जैसे जिनको किडनी डिसीज़ वगैरह होती है, जिनकी बॉडी खून नहीं बना पाती है, तो उनको अगर हिफ फैक्टर अप रेगुलेट किया जाए तो वो ज़्यादा खून बनाने लगेंगे, उनका अनेमिया ठीक हो सकता है। और इसके लिए एक दवाई चाइना में अप्रूव्ड भी हो गई है और हो सकता है कि एक दो साल के अंदर वो मार्केट में मिलने लगे। दूसरा और जो बहुत इम्पॉर्टेंट कहा जा रहा है वो ये कहा जा रहा है कि अगर कहीं ब्लड सप्लाई रुक रही है, जैसे कि मान लीजिए कि किसी के हार्ट में कोई ब्लॉकेज आ गया, कोरोनरी आर्टरी में कोई ब्लॉकेज आ गया है, तो उस ब्लॉकेज की वजह से हमारे हार्ट को बराबर Oxygen की सप्लाई नहीं मिल पाती है और सप्लाई नहीं मिलने से फिर हार्ट अटैक आने के चांस हो जाते हैं। तो अभी वो ब्लॉकेज हटाने का तरीका ये है कि हम उसको साफ़ कर देते हैं, या तो स्टेंट लगा के साफ़ करते हैं या फिर बाईपास बनाते हैं, एक और आर्टरी जोड़ देते हैं। ये रिसर्च ये इंडिकेट करती है कि एक ऐसी गोली बनाई जा सकती है कि वो गोली खा लेने से फिर हार्ट के अंदर नई आर्टरीज बनने लगेंगी, अगर हम हिफ को अप रेगुलेट करते हैं। तो ये हार्ट अटैक के केसेस में बहुत ही बड़ी मेडिसिन हो सकती है। और तीसरी जो बात है वो ये है कैंसर से लेके। और कैंसर में क्या होता है कि जैसे ट्यूमर बड़ा होता है तो अंदर की सेल्स को हाइपोक्सिया होने लगता है, उन सेल्स को Oxygen की कमी होने लगती है और उस कमी के चलते फिर वो ट्यूमर क्या करता है कि अंदर नई नई ब्लड वेसल्स बनाने लगता है या फिर मेटास्टेसाइज हो जाता है, दूसरी जगह जाने लगता है। तो अगर उस सिचुएशन में हिफ को डाउन रेगुलेट किया जाए तो डाउन रेगुलेट करने से ये होगा कि जो ट्यूमर है वो ब्लड वेसल्स नहीं बना पाएगा और फिर जो अंदर की सेल्स हैं वो Oxygen की कमी से मर सकती हैं। तो कैंसर की थेरेपी में भी इसका एप्लीकेशन है। तो क्योंकि ये हार्ट अटैक और कैंसर ये दो सबसे बड़े कारण हैं ह्यूमन डेथ के, इसलिए ये माना जा रहा है कि ये जो रिसर्च है इससे काफ़ी दवाइयाँ बन सकती हैं और इसके काफ़ी बड़े एप्लीकेशंस हो सकते हैं। जो जॉन हॉपकिन इंस्टीट्यूट के साइंटिस्ट हैं जिनको ये प्राइज़ मिला है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। मैंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखा है और उन्होंने सारे डिटेल्स बताए हैं, सारी जो प्रोमिसेस हैं वो बताए हैं। लेकिन तीन बातें उन्होंने साइड लाइन में कही, उनकी तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। पहली बात तो उन्होंने ये कहा है कि ये दवाई बनेगी कि नहीं बनेगी ये बड़ा रिस्की मामला है और ठीक से काम करेगी कि नहीं करेगी ये बड़ा रिस्की मामला है। ये बेसिक रिसर्च हो गई यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन एक्चुअल में ये कितना एप्लीकेबल होगा ये अभी कहा नहीं जा सकता है। और कोई भरोसा नहीं दवाई बन जाए, और दवाई बनने के बाद ये भी हो सकता है कि जैसे कि आप उसे कैंसर के लिए ले रहे हैं तो आपको साइड इफ़ेक्ट में हार्ट अटैक मिल जाए, या हार्ट अटैक के लिए ले रहे हैं तो साइड में साइड इफ़ेक्ट में आपको कैंसर मिल जाए, क्योंकि वो अपोजिट एक्शंस हैं उसके।
दूसरी बात उन्होंने ये बताई कि ये जो रिसर्च जिसको नोबेल प्राइज़ दिया जा रहा है, जब ये उन्होंने की थी और जिस जर्नल में उन्होंने इसको छपने के लिए भेजा था तो उस जर्नल ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। और एक तीसरी बात जो उनके दिल से निकली वो ये थी, उन्होंने कहा कि इसकी सेरेमनी जो है वो 10 दिसंबर को स्टॉकहोम में होगी, जबकि उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया जाएगा, और 10 दिसंबर को स्टॉकहोम में सूरज सिर्फ 10 मिनट के लिए निकलता है। ये बात थोड़ी सी उन्होंने उदासी में कही थी, और क्योंकि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उसी दिन थी जिस दिन उनको खबर दी गई थी कि उनको प्राइज़ मिलना है, तो उन्होंने उस दिन थोड़ी शैम्पेन भी पी हुई थी। तो ये बात उनके दिल से निकल रही थी। मैं ये कहूँगा कि ये बात उन्होंने दिमाग से नहीं बोली थी, और ये बात प्रोबेबली एक बहुत पुरानी मेमोरी से आ रही थी। हो सकता है कि उनकी पिछली पीढ़ियों की मेमोरी से आ रही हो ये। तो जब उन्होंने ये बात कही कि उस दिन स्टॉकहोम में सूरज सिर्फ 10 मिनट के लिए निकलेगा और वो भी ये जो इवेंट है इंडोर होनी है, तब मेरे दिल में थोड़े अलग टाइप के ख्याल आए। और देखिए, आज के ज़माने में सबसे ज़्यादा इंसान मर रहे हैं हार्ट अटैक से, उसके बाद कैंसर का नंबर आता है। और अगर हम ठीक से सोचें तो हमें पता चलेगा कि ये जो हार्ट अटैक से मौतें हैं, ये इसका जो मेन कारण है वो ह्यूमन स्टूपिडिटी है, ह्यूमन फुलिशनेस है। ये हमारी बेवकूफ़ी की वजह से हो रहा है। और इसमें क्या बेवकूफ़ी है, अब मैं उसकी बात करना चाहता हूँ। बेवकूफ़ी ये है कि ये जो हमारी स्किन है, इसके बहुत सारे फंक्शंस हैं, और एक फंक्शन ये भी है कि ये हमारा सोलर पैनल है, और हमने क्या किया है कि ये पूरा पैनल ढक दिया है, ऊपर से नीचे तक पैनल कवर कर दिया है। अब आप सोचिए कि सोलर पैनल को अगर कवर कर दिया जाए तो वो कैसे काम करेगा। तो स्किन हमारे कुछ काम कर रही है, लेकिन ये जो सोलर पैनल का काम है, ये काम उसने करना बंद कर दिया है क्योंकि हमने पैनल को ढक दिया है। तो जैसे मैंने पहले भी एक आध वीडियो में बात की है कि ये जो धूप है ये कम से कम हमारी हज़ार डेढ़ हज़ार जीन्स को ऑन ऑफ करती है। लेकिन एक चीज़ जो साइंटिफिकली अब बहुत स्टेबलाइज्ड है वो ये है कि ये जो धूप है ये जब हमारी स्किन पे पड़ती है तो हमारी बॉडी का कोलेस्ट्रॉल कैल्सीफेरॉल में कन्वर्ट होता है और कैल्सीफेरॉल को ही विटामिन डी कहा जाता है। तो विटामिन डी बनने की जो प्रक्रिया हमारे शरीर में होती है वो एक सिंपल प्रक्रिया है, और प्रक्रिया ये है कि कोलेस्ट्रॉल धूप की प्रेजेंस में कैल्सीफेरॉल या विटामिन डी में बदल जाता है। अब होता यह है कि अगर हमने अपने पैनल ढक दिए हैं, हमने धूप लेनी बंद कर दी है, तो इससे ये होने वाला है कि विटामिन डी की डिफिशियंसी हो जाती है और ये दुनिया में 80-90% लोगों को हो गई है। और जब विटामिन डी की डिफिशियंसी होती है तो बॉडी कोलेस्ट्रॉल में और ज़्यादा, बॉडी कोलेस्ट्रॉल को और ज़्यादा बनाने लगती है। और वो कोलेस्ट्रॉल इसलिए ज़्यादा बनाती है क्योंकि बॉडी को चिंता है कि विटामिन डी चाहिए, विटामिन डी के लिए कोलेस्ट्रॉल लगता है, इसलिए वो बहुत सारा कोलेस्ट्रॉल बनाने लगती है।
और दूसरी चीज़ ये होती है विटामिन डी की डिफिशियंसी से कि जो हमारा कैल्शियम का रेगुलेशन है वो गड़बड़ा जाता है। तो जो कैल्शियम हमारा हड्डियों में रहना चाहिए वो हड्डियों में से निकल निकल के ब्लड वेसल्स में चला जाता है और आर्टरीज़ का कैल्सिफिकेशन होने लगता है। और हार्ट अटैक के दो ही मेन कारण हैं। पहला है कोलेस्ट्रॉल प्लेक के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है और दूसरा यह है कि कैल्सिफिकेशन हो जाता है, आर्टरीज़ में कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है। तो अगर हम अपने पैनल खोल दें और हम धूप को लगने दें अपने शरीर पे, तो इससे क्या होगा कि जो हमारा कोलेस्ट्रॉल है वो विटामिन डी में कन्वर्ट होगा। विटामिन डी में कन्वर्ट होगा तो बॉडी फिजूल कोलेस्ट्रॉल नहीं बनाएगी और विटामिन डी जब हमारा सही होगा तो फिर कैल्सिफिकेशन नहीं होगा। तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी आदमी को जो धूप ले, अपने पैनल खोल के रखे कुछ देर के लिए दिन में, तो उसको हार्ट अटैक होने की कोई गुंजाइश है। और अगर किसी की आर्टरीज़ काफ़ी ब्लॉक हो भी गई हैं तो उसको साथ में अगर autophagy कर ली जाए तो autophagy सारा कचरा खा जाती है। तो आपकी ब्लड वेसल्स में हो, कहीं भी हो, इवन दिमाग का कचरा autophagy खा जाती है। तो वो जो कोलेस्ट्रॉल वगैरह डिपॉजिट है ये जा सकता है। तो ये इतनी सिंपल सी चीज़ है और उस सिंपल सी चीज़ के लिए हम 10 लाख रुपए, 20 लाख रुपए खर्च करते हैं और अपनी जान गंवाते हैं। अभी कोई डेढ़ दो साल पहले एक जापान में रिसर्च हुई थी जिसमें ये बताया गया कि जो स्टेंट लगाते हैं इस स्टेंट का कोई रोल नहीं है, सिर्फ प्लेसिबो इफेक्ट है, इससे आपकी कोई जान बढ़ती नहीं है। तो ये बहुत सारे ऐसी चीज़ें भी हैं जिसमें ह्यूमन स्टूपिडिटी इन्वॉल्व है, ह्यूमन फुलिशनेस इन्वॉल्व है। लेकिन ये एक बेसिक रिसर्च है और इस बेसिक रिसर्च को जान के हमें अच्छा लगा। हम लोग भी बात करते रहे हैं Oxygen लेवल की, एक हमारा Oxygen पर वीडियो था, उस पर हमने बात की थी कि शहरों में कैसे Oxygen कम हो रही है। और बल्कि मैं तो ये कहूँ कि ऐसा नहीं है कि अब शहरों में हमारी बॉडी में किसी किसी पॉइंट पे हाइपॉक्सिया हो रहा है, बल्कि पूरे शहर को हाइपॉक्सिया हो रहा है क्योंकि शहरों में Oxygen बन नहीं रही है। पेड़ लोगों ने काट दिए हैं और दे दनादन कारें चला रहे हैं और कारें सारी Oxygen कंज्यूम किए जा रही है। पूरे शहर को हाइपॉक्सिया हुआ हुआ है। तो हमने Oxygen की कमी पे भी वीडियो बनाया हुआ है, हमने इसको कैंसर से भी लिंक किया था और Gene Switching की बात तो हमने पिछली वीडियो में ही की थी। इत्तेफाक कुछ ऐसा रहा है कि जैसे जैसे हमारी डायरेक्शन चल रही है उस डायरेक्शन में कुछ साइंटिफिक एविडेंसेस भी आ रहे हैं। जैसे कि sehatvan की पूरी प्रणाली में जो कैलोरिक रेस्ट्रिक्शन है या फास्टिंग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और 2016 का जो नोबेल प्राइज़ है वो autophagy पे मिला था, तो हमारा और मोरल उस पर बीस बूस्ट हुआ और हमने उसको और ठीक से लेना शुरू किया। इसी तरीके से करीब 2015-16 के आसपास कभी हमने एक आ, बहुत बात की थी बॉडी क्लॉक की आ, या जिसको कि सिरकाडियन रिदम कहते हैं टेक्निकली, और फिर 2017 का नोबेल प्राइज़ उसी पे आया, तो हमें लगा कि नहीं, साइंटिफिक डायरेक्शन भी उसी तरफ जा रही है।
एक हमारा वीडियो बहुत शुरू में जो हमने निकाला था और काफ़ी वायरल हुआ था, वो वाटर को लेके था कि क्यों आरओ का पानी पीना डेंजरस है। और हमें खुशी हुई इस इस साल की शुरुआत में जबकि एनजीटी जो हमारा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, उसने ये डिसीज़न लिया कि जहाँ भी पानी का टीडीएस साढ़े पाँच सौ या पाँच सौ से कम है, वहाँ आरओ का यूज़ बैन कर देना चाहिए। हालांकि वो बैन अभी तक लगा नहीं है, उन्होंने सरकार को कहा है और सरकार ने अभी तक इसका ऑर्डर इशू नहीं किया है। बहरहाल सरकार अपना ऑर्डर इशू करे न करे, हम उम्मीद करते हैं कि अगर आपने वीडियो हमारा देखा होगा और आपके यहाँ पानी बहुत ज़्यादा खारा नहीं है तो आपने आरओ का इस्तेमाल बंद कर दिया होगा। आ, sehatvan में हमारी पूरी जो चेष्टा है वो इसी बात की है कि एक तरफ तो हम नेचुरल विजडम को लेके चलें और दूसरी तरफ जो नॉलेज का फोर फ्रंट है, बिल्कुल कटिंग एज है, जहाँ पे नॉलेज एडवांस हो रही उसको भी साथ लेके चलें। तो यही मुश्किल काम हम कर रहे हैं। इधर हमने नॉलेज को पकड़ा हुआ है और इधर से नेचुरल विजडम को।